नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल LEARN AND GROW में। आज हम बात करेंगे Banking Of Roads के बारे में। जो Banking Of Roads है वो होता क्या है। देखिए, पहले जो है हमने वेलोसिटी निकाली थी एक लेवल कर्व्ड रोड के लिए। लेवल कर्व्ड रोड का क्या मतलब है, जो हमारी जो वेलोसिटी आई थी वो क्या आई थी हमारी under root mu S R into G, ये आई थी। तो म्यू एस क्या था यहाँ, स्टेटिक फ्रिक्शन, आर थी यहाँ रेडियस जो था कर्व्ड रोड का, और जी है ग्रेविटी। तो ये हमारी मैक्सिमम वेलोसिटी आई थी जो हमने एक लेवल कर्व्ड रोड के लिए किसी व्हीकल की निकाली थी। तो Banking Of Road क्या है, अब देखिए जो Banking Of Road होती है वो क्या है, अगर किसी सड़क को जो है इस तरह से उठा दिया जाए, यानी कि जो इनर एज है वो नीचे चला जाए और आउटर एज जो है ऊपर कर दें हम, ये जो है Banking Of Road रहती है, इसको कहते हैं। अब इसकी ज़रूरत क्यों पड़ती है कि इनर एज को नीचे कर दिया जाए, आउटर एज को ऊपर कर दिया जाए, इसकी क्यों ज़रूरत पड़ती है। अब देखिए जो हमने ये वेलोसिटी निकाली जो हमारे लेवल कर्व्ड रोड के लिए निकाली थी, तो यहाँ पे हमें साफ पता है कि जो वेलोसिटी है मास पे डिपेंड नहीं करती, जो व्हीकल के स्टेटिक फ्रिक्शन पे डिपेंड करती है, और जो रेडियस ऑफ जो उसका सेंटर की तरफ जो रेडियस है उस रोड का जो कर्व का, तो उस पर डिपेंड करती है और ग्रेविटी पे डिपेंड करती है। अब इसके अंदर देखिए क्या होगा, अब ये स्टेटिक फ्रिक्शन पे एक तरह से डिपेंड कर रही है। अगर मान लीजिए क्या हो, गाड़ी चल रही है और जो अगर रोड जो है वेट हो, रोड के ऊपर पानी गिरा हो, तो गाड़ी स्किड कर जाएगी, यानी कि फ्रिक्शन जो है कई तरह से कम हो सकता है। कैसे कम हो सकता है, अगर रोड वेट हो तब कम हो गया, आपकी गाड़ी के टायर जो है घिसे हुए हैं तब कम हो गया, और अगर ज़्यादा ही स्मूथ सरफेस है तब कम हो गया। तो जो एक फोर्स ऑफ फ्रिक्शन को ही लेना एक जो मैक्सिमम वेलोसिटी के लिए ये थोड़ा रिलायबल नहीं रहता। तो हम इसके लिए क्या करते हैं, एक दूसरी टर्म लेते हैं जो कि होती है Banking Of Roads, यानी कि रोड का जो इनर एज है उसको नीचे कर दिया जाए, आउटर एज को ऊपर कर दिया जाए, तो वहाँ पे जो है ये हमारी जो एक वेलोसिटी है वो ज़्यादा जो है ज़्यादा पर भी हम टर्न ले सकते हैं। तो इसके लिए जो है Banking Of Road जो है दी जाती है। Banking Of Road जो है मान लीजिए इस तरह से जो है हम एक कर्व ले लेते हैं, इस तरह से एक कर्व है, तो Banking Of Road जो है हमारा क्या रहेगा। अब देखिए अगर हम मान लीजिए यहाँ पे जो है यहाँ पे एक हॉरिजॉन्टल लाइन लगाई और मान लीजिए यहाँ पे कोई व्हीकल है इस समय जो टर्न ले रही है, यहाँ पे यहाँ पे व्हीकल है और यहाँ पे जो है ये इस तरह से ले लीजिए ये व्हीकल है। अब देखिए यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे ये टर्न ले रही है, यहाँ से आई है और इस तरह से टर्न ले रही है। तो यहाँ पे इस व्हीकल के ऊपर जो है अगर हम हॉरिजॉन्टल लाइन लें तो जो हमने कर्व्ड रोड की बात की उस तरह से हो जाता है। लेकिन अगर हम इस हिस्से को ऊपर उठा दें, इस हिस्से को ऊपर उठाने का क्या मतलब है कि जो ये व्हीकल है अगर हम ये जो है ये वाला हिस्सा ऊपर उठा दें, इस तरह से कर दें, तो क्या होगा, यहाँ पे कोई एंगल थीटा ले लें, ये तो हो गया हमारा इनर एज, तो ये हो गया इनर एज, ये हो गया, और ये हो गया हमारा आउटर एज, ये हो गया आउटर एज। अब देखिए आउटर एज को हमने ऊपर उठा दिया और इनर एज के कंपैरिजन में अगर हम देखें तो व्हीकल कहाँ पे हो जाएगी, यहाँ पे, तो व्हीकल हमारी आ जाएगी यहाँ पे, इस तरह से ये व्हीकल आ गई, तो ये व्हीकल हमारी आ गई मान लेते हैं, तो ये व्हीकल आ गई। अब जो ये व्हीकल है, अब इसके ऊपर कौन कौन सी फोर्स एक्ट करेंगी। अब देखिए यहाँ पे जो है एक हमारा, अगर हम फोर्सेस को देखेंगे तो जो नॉर्मल रिएक्शन का कंपोनेंट है वो जो है हेल्प करेगा इसकी कि ये स्किड ना करे। चलिए पहले इसकी फोर्सेस देख लेते हैं, कौन कौन सी इसके ऊपर एक्ट करेंगी उसके बारे में जान लेते हैं। तो सबसे पहले जो है इसके ऊपर जो फोर्स करेगी यहाँ पे एक्ट जो है नीचे की तरफ, वो करेगी एम जी, जिसको हम बोलते हैं वेट। वेट क्या होता है, मास इंटू ग्रेविटी, तो एम जी जो है नीचे की तरफ एक्ट करेगी। और जो ये सरफेस जो है इस गाड़ी को देगा, बिल्कुल नॉर्मल रिएक्शन देगा, वो होगी हमारी आर। आर फोर्स एक्ट करेगी, बिल्कुल सरफेस के परपेंडिकुलर एक्ट करेगी। उसके बाद अब जो है जैसे ही ये टर्न लेगी तो इस तरफ स्किड करने की कोशिश करेगी, यानी कि जो फ्रिक्शन फोर्स है वो किस तरफ एक्ट करेगी, इस तरफ एक्ट करेगी। मोशन उस तरफ स्किड करने की कोशिश करेगी जैसे ही घूमेगी, लेकिन ये फ्रिक्शन फोर्स जो है इस तरफ एक्ट करेगी। तो ये भी हमारा क्लियर है। अब जो आर है, आर के दो कंपोनेंट हमारे बनेंगे, जो नॉर्मल रिएक्शन है उसके दो कंपोनेंट बनेंगे। अब देखिए आर इस तरह से है, आर इस तरह से है तो इसके दो कंपोनेंट कौन कौन से बनेंगे, आर कोस थीटा और आर साइन थीटा, दो कंपोनेंट बनेंगे। आर साइन थीटा जो है ये बनेगा, आर कोस थीटा जो है ये बनेगा। अब ये जो है साइन थीटा ही क्यों बनेगा, ये कोस थीटा ही क्यों बनेगा, यानी कि अगर हम इसका देखें तो जो आर कोस थीटा है, जो आर कोस थीटा, ये जो आर कोस थीटा है ये बनेगा। और एफ की डायरेक्शन में अगर हम देखें ये एफ है फ्रिक्शन की फोर्स, और इस डायरेक्शन में बिल्कुल जो है टुवर्ड्स द जो कर्वेचर का सेंटर है, इसके सेंटर की तरफ जो है साइन थीटा बनेगा। तो ये जो है ये कोस थीटा बना, ये ध्यान से देखिए ये कोस थीटा बना वर्टिकल और ये साइन थीटा बना, आर साइन थीटा। इनको समझते रहिए, ये आर साइन थीटा बना, ये आर कोस थीटा बना। अब ये आर कोस थीटा ही क्यों बना, अब देख लेते हैं। अब यहाँ पे देखिए इसको समझते हैं, इस थीटा को ही समझते हैं कि ये आर कोस थीटा क्यों बना है जो अपवर्ड की तरफ है आर का। तो पहले जो है हमारे पास क्या है, इस तरह से है और ये थीटा है, यहाँ पे ये थीटा है। अब यहाँ पे ये क्या है, ये 90 डिग्री है और ये क्या एंगल हो जाएगा अगर हम देखें तो ये हो जाता है 90 डिग्री माइनस थीटा, यही होगा। ये थीटा है, ये 90 डिग्री है, यानी कि ये जो एंगल होगा 90 डिग्री माइनस थीटा होगा। अब अगर हम एक लाइन इस तरह से लगा दें, देखिए एक लाइन जो है बिल्कुल इस तरह से लगा दें, अब यहाँ पे ये जो एंगल है टोटल, ये जो एंगल है ये कितना हो जाएगा, टोटल एंगल की बात कर रहे हैं, ये वाला ये हो जाएगा हमारा 90 डिग्री का। लेकिन इसमें से ये तो 90 माइनस थीटा है, तो ये जो बचा हुआ एंगल है ये कितना हो जाएगा, टोटल एंगल कितना है 90 डिग्री, उसमें से ये एंगल घटा दें तो यही बचेगा, यानी कि 90 डिग्री में से 90 डिग्री माइनस थीटा घटा दें तो 90 माइनस 90 कैंसिल और माइनस माइनस ये प्लस हो जाएगा, यानी कि ये थीटा बच गया। यहाँ पे ये आ गया थीटा। अब ये अगर जो थीटा बनता है तो यहाँ पे देखिए अगर ये थीटा बनता है तो ये क्या बनेगा, थीटा बनेगा। और अगर ये थीटा बनता है तो यहाँ पे आर है, ये क्या है, आर है हमारी। तो थीटा के साथ वाला जो बेस होता है यानी कि हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट होता है तो आर कोस थीटा बनेगा, और इस तरफ वाला जो कंपोनेंट है वो आर साइन थीटा बनेगा, क्योंकि थीटा आ गया यहाँ तो ये जो है बेस के साथ ही होगा। तो यहाँ पे जो है बेस है तो यहाँ पे आर कोस थीटा बनेगा, यानी कि हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट बनेगा। तो इसलिए आर कोस थीटा आप समझ गए होंगे कि ये किस तरह से बना है। दूसरा बना है आर साइन थीटा। तो यहाँ पे ये कंपोनेंट हमारे बनते हैं, ये आपको क्लियर हो गया होगा। तो चलिए अब हम समझते हैं जो दूसरी फोर्सेस हैं वो कौन-कौन सी एक्ट करेंगी, उनको जान लेते हैं। ये हम रब कर देते हैं, उसके बाद समझते हैं जो नेक्स्ट है हमारा कि और कौन-कौन सी फोर्स एक्ट करेंगी। अब जो है हम इस व्हीकल को जो है इस पूरी ट्रायंगल को यहाँ पे उतार लेते हैं, इस तरह से उतार लेते हैं। और यहाँ पे ये एंगल थीटा है और ये जो है हमारी व्हीकल है, इस तरह से हम दिखा देते हैं, ये व्हीकल है हमारी। अब जो है और कौन-कौन सी फोर्स इस पे एक्ट करेंगी। अब देखिए जो आर है हमें पता है वो किस तरफ है, इस तरफ है, ये आर है। आर कोस थीटा किस तरफ है, ये इस तरफ है, इसी को हम, अ, बना रहे हैं। आर कोस थीटा इस तरफ है और आर साइन थीटा किस तरफ है, आर साइन थीटा हमारा इस तरफ है। यही फिगर बना रहे हैं, R, R cos theta, R sine theta, ये तो हमें समझ आ गया। यहाँ पे क्या एंगल है, थीटा एंगल है, ठीक है। फ्रिक्शन फोर्स किस तरफ एक्ट कर रही है, इस तरफ एक्ट कर रही है, ये जो रही फ्रिक्शन फोर्स यहाँ पे हमने दिखा दी। अब इसका वेट जो है वो कहाँ पे एक्ट कर रहा है, वो नीचे की तरफ, यानी कि एम जी ये एक्ट कर रहा है। सारी की सारी फोर्सेस उतार ली। अब आर के तो दो कंपोनेंट हमने बना लिए, फोर्स के भी दो कंपोनेंट बनेंगे। अब फोर्स के जो दो कंपोनेंट बनेंगे वो कौन-कौन से बनेंगे और कौन सा हॉरिजॉन्टल होगा कौन सा वर्टिकल होगा। अब देखिए एफ जो है इस तरफ है और अगर हम देखें तो यहाँ पे ये जो थीटा है तो यहाँ पे अगर हम आगे देखें इसको यहाँ पे, अ, यहाँ से, यहाँ से आर का कंपोनेंट ले लेते हैं तो यहाँ से आसानी होगी कि यहाँ से जो है आर का कंपोनेंट है इसको यहाँ पे मिला देते हैं, बिल्कुल यहाँ पे कि सरफेस दे रहा है जो यहाँ पे मिला देते हैं इसको, ये पॉइंट है, ये ध्यान दीजिएगा ये पॉइंट है, ऊपर नहीं, यहाँ सरफेस पे।
तो ये क्या था हमारा, आर साइन थीटा था। तो यहाँ पे ये थीटा है तो ये कितना हो जाएगा, ये भी तो थीटा हो जाएगा, ये थीटा है तो ये भी तो थीटा होगा। अब ये थीटा है, ये थीटा है, तो F का अगर इसकी दिशा के अंदर बात करें तो यहाँ पे क्या बनेगा, कोस थीटा, क्योंकि F का कंपोनेंट इस दिशा के अंदर बेस के साथ है, हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट है, कोस थीटा। दूसरा कंपोनेंट कहाँ पे बनेगा, नीचे की तरफ बनेगा, यानी कि F साइन थीटा नीचे की तरफ बनेगा। अब देखिए यहाँ पर एक और बात आती है कि cos theta, R cos theta ऊपर क्यों बना है, F साइन थीटा नीचे क्यों बना है। अब देखिए आर की डायरेक्शन ये थी, आर की डायरेक्शन ये थी, अगर हम वेक्टर में देखें, ये अगर हम रिजल्टेंट मान लें तो अगर दो वेक्टर लें, एक ये और एक ये, तो एक दो, इनका रिजल्टेंट यही तो बनेगा। यानी कि अगर ये आर है, ये आर है, तो एक वेक्टर ये ले लिया, एक यहाँ पे ले लें, वही है ये, यानी कि एक ऊपर की तरफ बनेगा, एक इस तरफ बनेगा, तो ऊपर और इस तरफ ये बन गया। अब जो F है वो जो है इस तरफ है, F जो है इस तरफ है। अब इसके दो कंपोनेंट बनाने हैं, किस तरह से बनेंगे, इस तरह से ले लीजिए, मान लीजिए इस तरह से है, तो इसके दो कंपोनेंट किस तरह से बनाएंगे आप, एक तो इस तरह से बनेगा, एक तो सॉरी एक तो जो है डाउनवर्ड की तरफ बनेगा और एक इस तरह से बनेगा। अब ये जो डाउनवर्ड की तरफ है ये एफ साइन थीटा है और ये जो हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट है ये एफ कोस थीटा है, इसलिए ये डाउनवर्ड बना। तो यहाँ पे ये भी हमें क्लियर करना है कि जो एफ का कंपोनेंट है नीचे की तरफ क्यों बना डाउनवर्ड, और आर का कंपोनेंट है ऊपर की तरफ किस तरह से बना। तो ये सारी चीज़ें हमें क्लियर करते चलनी है। अब देखिए इसके अंदर हमने सारी फोर्सेस देख ली, एफ के दो कंपोनेंट बन गए, आर के दो कंपोनेंट बन गए, ये आ गया हमारे पास जो टोटल फोर्सेस का हमने देख लिया। अब इसके अंदर जो है अगर हम बात करें कि वर्टिकल कंपोनेंट की बात कर लेते हैं, सिर्फ जो वर्टिकल लाइन है, तो सिर्फ वर्टिकल वर्टिकल लाइन आपको देखनी है। वर्टिकल लाइन के अंदर अगर हम ऊपर वाली डायरेक्शन को पॉजिटिव ले लें, नीचे वाली डायरेक्शन को नेगेटिव ले लें, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, यहाँ पे जो आर कोस थीटा है, R cos theta equal to M G plus F sine theta आ जाएगा, M G plus F sine theta यही आ जाएगा। तो आर जो R cos theta equal to M G plus F sine theta आ गया। अब ये जो हमारा ये आर साइन थीटा और एफ कोस थीटा इस डायरेक्शन में है, ये भी हमें पता है कि आर साइन थीटा और एफ कोस थीटा इस डायरेक्शन में है। इस डायरेक्शन में कौन सी फोर्स होगी जो इसको जब ये राउंड टर्न लेगी इसको सर्कल में रखेगी, वो कौन सी फोर्स होती है, वो होती है हमारी सेंट्रीपिटल फोर्स। ये भी हमें पता है कि जो सेंट्रीपिटल फोर्स है वो इसको जो है एक सर्कल में बनाए रखने की कोशिश करेगी। सेंट्रीपिटल फोर्स का फॉर्मूला क्या होता है, M V square by R.
M square by R होगा। यानी कि ये जो है तो सेंट्रीपिटल फोर्स के बराबर होगा, क्योंकि सेंट्रीपिटल फोर्स भी तो वही है जो इसको सर्कल में बनाए रखेगी। तो ये जो दोनों कंपोनेंट हैं जो सेंटर की तरफ हैं, क्योंकि सेंट्रीपिटल फोर्स जो है टुवर्ड्स द सेंटर एक्ट करती है, ये भी हमें पता है। अब यहाँ पे आर साइन थीटा, यहाँ से देखें R sine theta plus F cos theta, R sine theta plus F cos theta equal to किसके आ जाएगा, M V square by R के बराबर आ जाएगा। यानी कि ये सेंट्रीपिटल फोर्स के बराबर ही है ये दोनों कंपोनेंट, क्योंकि टुवर्ड्स द सेंटर ही है। तो यहाँ से एक ये इक्वेशन आ जाती है। अब एफ की जो वैल्यू होती है वो क्या होती है, एफ की जो वैल्यू होती है, एफ किसके बराबर होता है, म्यू एस आर इस केस के अंदर होगा, क्योंकि स्टेटिक फ्रिक्शन की बात कर रहे हैं तो F equal to mu R होता है। तो म्यू की जगह यहाँ एस, म्यू एस लगा दिया क्योंकि स्टेटिक फ्रिक्शन है, तो म्यू आर हो गया। तो F जो है जहां पर भी पुट करेंगे वैल्यू म्यू आर पुट करेंगे। अब ये आर कोस थीटा है इक्वल टू एम जी है, और यहाँ पे F की जगह हम ये वैल्यू पुट कर देंगे। तो चलिए आगे चलते हैं, और यहाँ पे R cos theta equal to M G plus F की जगह क्या पुट कर दिया, mu S R, mu S R, और यहाँ पे क्या आ गया, साइन थीटा आ गया। तो हमने क्या किया, एफ की जगह म्यू एस आर को पुट कर दिया। उसके बाद देखिए यहाँ से अगर आप इसको इस तरफ ले आए, यानी कि आर को अगर हम कॉमन ले लें, ये इस तरफ आ जाएगा, यहाँ पे क्या आ जाएगा, cos theta minus mu S sine theta. इस चीज को इस तरफ ले आए तो आर कॉमन आ गया, तो cos theta minus mu S sine theta equal to किसके आ गया, एम जी के आ गया। तो ये जो है ये इक्वेशन आप ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पे क्या आ गया है, R cos theta minus mu mu S sine theta equal to M G आ गया, ये हमारे पास आ गया। अब देखिए जो हमने दूसरी इक्वेशन बनाई थी, एक तो ये बनाई थी, मान लीजिए इसको फर्स्ट नाम दे देते हैं, इसको सेकंड नाम दे देते हैं। तो ये एक दूसरी जो ये बनाई थी आर साइन थीटा प्लस जो एफ है cos theta M V square by R, अब यहाँ पर भी एफ की वैल्यू पुट कर देंगे। तो इस इक्वेशन के अंदर पुट करते हैं। चलिए यहाँ पे आ गया R sine theta plus F की जगह mu S R cos theta equal to क्या आ गया, M V square by R. तो हमने सिर्फ क्या किया है, इसमें भी एफ की वैल्यू पुट कर दी, इसमें भी एफ की वैल्यू पुट कर दी जो कि ये आई। तो यहाँ पे ही हमने ये पुट कर दिया, ये आ गया हमारा ये। अब यहाँ से देखिए जो आर है, आर की हम वैल्यू यहाँ से, यहाँ से फिर आर को कॉमन लेंगे और आर को कॉमन लेके आर की वैल्यू हम निकाल लेंगे। वो कैसे, यहाँ से आर हम कॉमन ले लेते हैं, ये क्या आ गया sine theta plus mu S, ये आर कॉमन आ गया, कोस थीटा इक्वल टू ये क्या आ गया M V square by R आ गया। अब यहाँ से आर की वैल्यू क्या आ जाएगी, अगर हम इस आर की वैल्यू निकालें तो इस आर की वैल्यू क्या आ जाएगी, ये हमारे पास ये इक्वेशन आ गई। अब यहाँ पे जो M V square by R है, M V square by R है, और यहाँ पे ये जो है ये इक्वेशन आई थी, मान लीजिए इसको थर्ड इक्वेशन नाम दे दीजिए, इसको आप नाम दे दीजिए फोर्थ इक्वेशन नाम दे दीजिए। यहाँ से अगर आप आर की वैल्यू निकालें तो यहाँ से आर की वैल्यू क्या आ जाएगी, एम जी डिवाइड बाई सारा ये आ जाएगा। तो यहाँ से आर की वैल्यू हमें निकालनी है, एम जी डिवाइड बाई ये आ गया cos theta minus mu S sine theta, ये आ गया। आर की value M G divide by cos theta minus mu S sine theta आ गया। अब यही जो आर की वैल्यू आई है, यही जो आर की वैल्यू है हमें यहाँ पे पुट कर देनी है, इस इक्वेशन में पुट कर देनी है। हर चीज़ देखते चलिए कि क्या यहाँ पे हम कर रहे हैं। तो ये चीज़ हम इरेज कर देते हैं। इस आर की वैल्यू को यहाँ पे पुट कर दिया। अब जब इस आर की वैल्यू को यहाँ पे पुट कर देंगे तो ये क्या आ जाएगा, M G by cos theta minus mu S sine theta, ये तो आर की वैल्यू पुट कर दी, इसके साथ क्या है एम जी के साथ sine theta plus mu S cos theta, तो यहाँ पे आ गया sine theta plus mu S cos theta, ये आ गया। इक्वल टू किसके है ये, M V square by R के, M V square by R के। तो ये इक्वेशन बन गई। क्या किया, आर की वैल्यू यहाँ से निकाली और यहाँ पे पुट कर दी, ये इक्वेशन आपकी बन जाती है। यहाँ आप देखिए एम से जो है एम कैंसिल हो जाएगा, और यहाँ से अगर हम v की वैल्यू निकालें, अगर आप यहाँ से v की वैल्यू निकालें तो v square की अगर वैल्यू निकालें तो r इस तरफ मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो r इस तरफ मल्टीप्लाई हो जाएगा तो आर जी यही आई, और यहाँ पे क्या आ गया sine theta plus mu S cos theta divide by, ये है ही हमारे पास cos theta minus mu S sine theta, ये है, आर इस तरफ चला गया। अब v की अगर हम वैल्यू निकालें तो यहाँ से स्क्वायर कैंसिल आउट हो जाएगा और इसका क्या हो जाएगा अंडर रूट या फिर पावर वन बाई टू, इसका अंडर रूट हो गया। तो ये जो v है ये मैक्सिमम वेलोसिटी है जो कि हमें जो है ये बैंक्ड रोड पे जो आप रख सकते हैं। अब ये जो v आई है, ये जो मैक्सिमम वेलोसिटी आई है, ये ज़्यादा है किससे, जो लेवल कर्व रोड के लिए हमने ये निकाली थी, इससे साफ पता चलता है कि इससे ज़्यादा है, तो ये भी हम यहाँ से क्लियर कर लेते हैं। दूसरा अगर हम देखें, अगर हम यहाँ पे म्यू एस को स्टेटिक फ्रिक्शन अगर मान लीजिए हम जीरो पुट कर दें, एक स्पेशल केस ले लेते हैं कि म्यू एस को जीरो पुट कर दें जो स्टेटिक फ्रिक्शन है, अगर स्टेटिक फ्रिक्शन को आप जीरो पुट कर देते हैं तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, तो यहाँ पे आपका क्या आ जाएगा, अगर इसको आप फर्दर भी सोल्व कर सकते हैं, फर्दर कैसे सोल्व कर सकते हैं इसको पुट करने से पहले, यानी कि जो v की वैल्यू है ये जो इसको आप डिवाइड कर दें, यानी कि या कहें कि कोस थीटा को बाहर निकाल लें, तो कोस थीटा को भी आप बाहर निकाल सकते हैं, R G cos theta, cos theta बाहर निकाल लें तो यहाँ पे क्या बचेगा, sine theta by cos theta हो जाएगा, ये टेन थीटा हो जाएगा, यानी कि कोस थीटा आपने कॉमन ले लिया, आर जी कोस थीटा आ गया, इसके डिवाइड में आ गया, इसके डिवाइड में आएगा तो यहाँ पे क्या बचेगा, सिर्फ म्यू एस, ये बन गया, डिवाइड बाय ये यहाँ से कोस थीटा आपने बाहर निकाला तो यहाँ पे क्या बच गया, one minus mu S tan theta, क्योंकि साइन थीटा के डिवाइड में आएगा कोस थीटा, ये बच गया। कोस थीटा से कोस थीटा कैंसिल आउट कर सकते हैं, और जो v की वैल्यू है और सोल्व करके आपके पास क्या आ जाएगी, tan theta plus mu S, ये आ गई, और divide by one minus mu S tan theta, तो ये आ गई। तो ये जो है v की वही वैल्यू है जो यहाँ पे है, सिर्फ हमने क्या किया, कोस थीटा कॉमन ले लिया और आगे फर्दर इसको सोल्व कर दिया। अब इसके बाद यहाँ पे एक स्पेशल केस ले सकते हैं कि जो म्यू एस की वैल्यू है अगर हम उसको जीरो पुट कर दें, यानी कि स्टेटिक फ्रिक्शन है अगर जीरो हो जाए मान लीजिए, तो क्या होगा, ये जीरो हो गया, ये टर्म भी जीरो हो जाएगी, तो v किसके बराबर आ जाएगा, v हमारा बराबर आ जाएगा आर जी टेन थीटा के बराबर। V किसके बराबर आ गया, आर जी टेन थीटा, और यहाँ पे हाफ भी है, यहाँ पे हाफ था तो यहाँ पे हाफ भी है, तो यानी कि आर जी टेन थीटा का वन बाई हाफ के बराबर आ गया, इसके बराबर आ गया। अब यहाँ से अगर आप इस हाफ को या अंडर रूट को ख़त्म करते हैं तो यानी कि ये we square आ जाएगा आर जी टेन थीटा, और यहाँ से जो टेन थीटा की वैल्यू है वो क्या आ जाएगी, V square by R G, V square के नीचे चला जाएगा ये, तो टेन थीटा की वैल्यू जो है ये आ जाएगी V square by R G. ये जो टेन थीटा है ये किस काम का है हमारे, ये जो है देखिए ये जो हमने स्लोप दिया है आउटर एज को, तो वहाँ पे इसको हम देख सकते हैं कि ये जो एच है, मान लीजिए ये जो आप इसको एच मान लें तो ये कितना आएगा वो जो है हम इसी से निकाल सकेंगे आगे। चलिए इसको फर्दर सोल्व करते हैं, इसको हम रब कर रहे हैं, कुछ नोट करना है आप कर लीजिए। तो यहाँ पे जो है हम इसको रब कर देते हैं और हम इसको फर्दर जो है सोल्व करते चलेंगे। अब यहाँ पे देखिए हमने क्या करना है, जो टेन थीटा है, अब हम मान लेते हैं यही जो हमने एक आउटर एज को इस तरह से हमने ऊपर जो ये इसको ऊंचा कर दिया है एक साइड से, मान लेते हैं ये एच है, और यहाँ पे आप ओ ले लीजिए, ए ले लीजिए, इसको बी ले लीजिए, इस तरह से मान लीजिए। और जो ये जो है इसको हम मान लेते हैं ये जो है बी है, यानी कि ब्रेथ है। अब यहाँ बी जो है काफ़ी ज़्यादा बड़ी है, ये तो हमें दिख ही रहा है एच से काफ़ी ज़्यादा बड़ी होगी।
अब यहाँ पे देखिए ये जो थीटा है, अगर आप यहाँ से, यहाँ से अगर आप वैल्यू निकालें ओ बी की, ओ बी की वैल्यू क्या आएगी, क्योंकि ओ बी की क्यों चाहिए, क्योंकि जो टेन थीटा है वो किसके बराबर होता है हमारा, जो हमारा परपेंडिकुलर है और जो बेस है, परपेंडिकुलर बाय बेस होता है। परपेंडिकुलर तो है हमारे पास एच, बेस है ओ बी, ओ बी की वैल्यू हमारे पास नहीं है, तो ओ बी की वैल्यू हम इस ट्रायंगल से निकाल लेंगे। अब ओ बी की वैल्यू क्या आएगी हमारे पास, अंडर रूट ये स्क्वायर माइनस ये स्क्वायर, यही आएगी। तो ये हमारे पास क्या आ जाएगा, अगर हम इसको देखें, यहाँ से आप इसको समझिए, जैसे कि यहाँ पे ओ ए का स्क्वायर है, ओ ए का स्क्वायर, तो वो किसके बराबर होता है, ए बी का स्क्वायर प्लस ओ बी का स्क्वायर, यही होगा। ओ बी का स्क्वायर यहाँ से किसके बराबर आ जाएगा, ओ ए का स्क्वायर माइनस ए बी के स्क्वायर के बराबर। अब अगर हम स्क्वायर हटा दें तो यहाँ पे अंडर रूट आ जाएगा, ओ ए की जगह क्या आ जाएगा, बी आ जाएगा, B square minus A B की जगह क्या आ जाएगा, एच स्क्वायर आ जाएगा। यानी कि ओ बी की वैल्यू क्या आ गई, B square minus H square. तो यहाँ पर जो है टेन थीटा की अगर हम देखें वैल्यू तो ये क्या आ जाएगी, H by under root B square minus H square, यही आ जाएगी। अब यहाँ पे एक और केस बनता है, टेन थीटा जो है अब इसके बराबर है और यहाँ पे जो टेन थीटा है किसके बराबर है, V square by R G के बराबर है। तो यहाँ पे जो है V square by R G आप इसको वैल्यू पुट कर सकते हैं इक्वल टू, क्योंकि टेन थीटा ये भी है, टेन थीटा ये भी है। अब यहाँ पे एक और केस बनता है कि जो हमने बात की कि जो एच है, एच तो काफ़ी छोटा है बी से, अब इनका स्क्वायर हो गया है अंडर रूट के अंदर, अंडर रूट के अंदर स्क्वायर भी हो गया है, यानी कि जो हमारा एच है उसको तो हम जो है नेगलेक्ट कर सकते हैं, और यहाँ से अंडर रूट के बाद जो बी स्क्वायर बाहर आएगा तो वो क्या बनेगा, ये क्या बन जाएगा, एच बाय बी, बी बन जाएगा, और यहाँ पे ये किसके बराबर है, V square by R G के बराबर है। तो ये आप सॉल्व कर लेंगे। अब यहाँ से जो वी है, ये जो वी है ये वैल्यू आप निकाल सकते हैं, यहाँ से वी की वैल्यू निकाल सकते हैं इससे। तो इससे अगर हम v की वैल्यू निकालें, v square किसके बराबर आ जाएगा, H R G divide by B, और v की वैल्यू क्या आ जाएगी, under root H R G divide by B. तो यहाँ से आप b की वैल्यू जो है निकाल सकते हैं। तो इस तरह से b की वैल्यू भी आप फाइंड आउट कर लेंगे। या फिर आप यहाँ पे एक और चीज़ ले सकते हैं, एक और चीज़ क्या ले सकते हैं, इसी इक्वेशन से जो हमने ये निकाली इससे आप लिख सकते हैं v square by R G आ जाएगा, ये आर जी इसके नीचे, और equal to H by B, तो ये आ जाएगा। और ये किसके हैं दोनों बराबर, टेन थीटा के।
ये भी आप निकाल सकते हैं, यानी कि इस इक्वेशन से कुछ भी निकाल लीजिए। तो हमने टेन थीटा इक्वल टू क्या निकाल लिया, जो V square by R G है equal to H by B है, ये आप लिख सकते हैं। अब यहाँ पे देखिए इस तरह से जो है आपने टेन थीटा जो है वो हमें कितना एच रखना है, कितना बी रखना है, इस तरह से जो है वेलोसिटी के अकॉर्डिंग और जो आर के रेडियस ऑफ कर्वेचर के अकॉर्डिंग वो निकाल लेते हैं। अब यहाँ पे देखिए जो स्पीड है वो वैसे तो जो है Banking Of Road इस तरह से रखी जाती है कि अगर स्पीड जो है कम अगर ज़्यादा भी हो, जो रिक्वायर्ड लिमिट है, तो जो फ्रिक्शन फोर्स है वो उसको जो है टैकल कर लेती है, यानी कि उसको पलटने नहीं देती या स्किड नहीं करने देती। तो वहाँ पे फ्रिक्शन फोर्स जो है वो एक्ट करने लग जाती है। वैसे बोर्ड वहाँ लिखे होते हैं कि इतनी स्पीड पर आपको जो है टर्न लेना है, लेकिन कम या ज़्यादा हो जाती है तो फ्रिक्शन फोर्स जो है टायर और रोड के बीच में वो जो है बाकी चीज़ों को टैकल कर लेती है। तो वहाँ पे ये जो Banking Of Road है ये फ़ायदा हमें मिलता है। आपने देखा होगा जो ट्रेन्स हैं, ट्रेन के जो ट्रैक होते हैं वो भी थोड़े बैंक्ड होते हैं जब टर्न लेते हैं, यानी कि आउटर एज ऊपर होता है, इनर एज नीचे होता है, वो भी जो है सेम इसी रीज़न के कारण किए जाते हैं। तो ये था हमारा कि जो Banking Of Road है वो क्या होते हैं। उम्मीद करते हैं आपको ये लेक्चर समझ आया होगा, और इसी तरह की और ज़्यादा अपडेटेड वीडियोज़ के लिए आप हमारे चैनल LEARN AND GROW पे हमें सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you.